Hey guys, welcome back to my YouTube channel once again बच्चों। My name is Adish Khankal. आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे हम Probability का सेशन स्टार्ट कर चुके हैं फॉर SSC class 10, मतलब महाराष्ट्र बोर्ड वालों के लिए है। बट अगर कोई बच्चा Probability के बारे में जानना चाहता है तो this is complete, this complete video is all for you. तो यहाँ पे बच्चों SSC class 10 का Probability जो कि चैप्टर नंबर 5 है, इसका ऑलरेडी एक सेशन हम लोग ने ले लिया है, जिसका आप लोग को लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सजेस्टेड वीडियोज में भी आ जाएगा, जहां पे हम लोग ने एक randomexperiment होता क्या है एंड एक्सरसाइज 5.1, मतलब जो प्रैक्टिस सेट आपका 5.1 है उसके सारे क्वेश्चंस ले लिए, जो कि बहुत ही सिंपल थे। अगर आप लोग ने वो वीडियो देखा नहीं है तो प्लीज जाकर सबसे पहले उसको देख लेना, because वो वीडियो समझने के बाद ये वीडियो आप लोग को ज्यादा अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। एंड अगर आप लोग यहाँ पे चैनल पे नए हो तो Subscribe करना ना भूले, and also don't forget to share this video with as much students, as much friends as possible, and don't forget to like as well. तो आज हम लोग यहाँ पे Probability में क्या पढ़ने वाले हैं, it's going to be very important topic बच्चा, because आज का टॉपिक अगर समझ में आ गया तो आगे के सारे टॉपिक्स उसी से इंटर लिंक्ड होंगे, तो एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड होंगे। तो टॉपिक का नाम है बच्चों Sample space। अब Sample space क्या होता है समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे देखो बच्चों, Sample space का मीनिंग क्या होता है। तो इसको समझने से पहले लेक्चर नंबर 1 में थोड़ा सा रिकॉल करते हैं कि हमने वहां पे randomexperiment पढ़ा था एंड उसके बाद में एक आउटकम करके वर्ड सुना था। I hope सभी लोगों को पता है। तो वहां पे उसका मीनिंग क्या था, Sample space अभी क्या होने वाला है, तो randomexperiment क्या था, तो randomexperiment मतलब एनी एक्सपेरिमेंट जिसके ऑलरेडी आपको सारे रिजल्ट्स पता होते हैं, बट कौन सा रिजल्ट आएगा इसके बारे में आप लोग अनसर्टन रहते हो। एंड उसके बाद में randomexperiment में जो भी आप लोग को आंसर्स मिलते हैं, जो भी रिजल्ट मिलते हैं, वो सारे चीजों को हम आउटकम बोलते थे, बराबर है। तो Sample space भी क्या होता है, वो भी आउटकम ही होता है, बट आउटकम का अगर हमें एक सेट बना दिया तो हम उसको Sample space बोलते हैं। तो यह, ये रहा उसका definition. The set of all possible outcomes of a randomexperiment is called as the sample space. बच्चों ये सेट अगर वर्ड आप लोग देखोगे तो याद करना, 9th standard में आप लोगों ने एक चैप्टर पढ़ा था कॉल्ड एज सेट्स करके, कुछ याद आ रहा है। तो सेट मतलब कैसे होता था, उसको डिनोट कैसे करते थे, कर्ली ब्रैकेट्स में डाल के and all those things, and उसके अंदर के जो भी ऑब्जेक्ट्स थे उसको हम एलिमेंट्स बोलते थे। ये सारे चीजें अगर आप लोग को पता होगा तो क्या करना है मालूम है, यहाँ पे जो भी आप लोग को एक randomexperiment का रिजल्ट मिलने वाला है, जो कि आउटकम मिलने वाला है, अगर आप उसको सेट के रिप्रेजेंटेशन में बताओगे तो वो हो जाएगा आपके सारे sample spaces. It's as simple as that, a very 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 easy concept. And, uh, यहाँ पे जो Sample space होता है it is always denoted by capital S, capital S बच्चों, या फिर ओमेगा से भी डिनोट किया जाता है। ये ओमेगा आप लोगों ने फिजिक्स में पढ़ा होगा, रेजिस्टेंस का जो एक तरह से यूनिट होता है वो होता है, बट यहाँ पे ये रेजिस्टेंस नहीं है, ओमेगा से भी डिनोट किया जाता है। बट एग्जाम में बच्चों स्टेट बोर्ड में, इवन दो मैंने आप लोग को यहाँ पे दो डिनोट बताया है, एस और ओमेगा, आप लोग को ओमेगा का यूज नहीं करना है, you are only going to stick with capital S. Is that clear to every students? Fantastic. अब यहाँ पे बच्चों समझाने के लिए, अगर आप लोगों को अभी भी नहीं समझ में आया होगा कि Sample space क्या होता है, तो हमेशा एग्जाम्पल्स काम आ जाते हैं। तो let's try to understand this with the help of an example. यहाँ पे देखो बच्चों, रोलिंग ऑफ अ डाई के बारे में बात कर रहे हैं कि अगर मैंने एक डाई को रोल किया तो आप सभी लोगों को पता है कि अगर मैं एक डाई को रोल करता हूं तो उसके आउटकम्स क्या आएंगे, उसके रिजल्ट्स क्या क्या आएंगे। या तो यहाँ पे डाई में 1 आएगा, नहीं तो 2 आएगा, नहीं तो 3 आएगा, 4 आ सकता है, 5 आ सकता है, नहीं तो 6 आ सकता है। So these are all the outcomes. Outcome के बारे में तो हमने पढ़ाई किया था। अगर इस आउटकम को हमने सेट के रिप्रेजेंटेशन में लिख लिया तो वो हो गया Sample space. मतलब हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं, S is equal to curly bracket open 1 2 3 4 5 6 curly bracket close. This is the set representation बच्चा, रोस्टर फॉर्म वाला रिप्रेजेंटेशन 9th में पढ़ाई किया था, तो उस रिप्रेजेंटेशन को बोला जाता है बच्चों द Sample space. बट याद रखना बच्चा, ये Sample space के अंदर जो भी आप लोग को जितने भी एलिमेंट्स दिख रहे हैं वो सारे आउटकम्स होने चाहिए। तो randomexperiment का एक भी आउटकम यहाँ पे छूटना नहीं चाहिए। 1 2 3 4 5 6 every outcome has to be present, तो वो हो जाता है बच्चों Sample space. सिंपल है। अब यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 अगर आप लोग को अंदर एलिमेंट्स दिख रहे हैं ना, उन एलिमेंट्स को Probability में Sample points करके बोला जाता है। तो each and every element in a sample space is called as the sample point. तो यहाँ पे 1 भी एक Sample point है, 2 भी Sample point है, 3 4 5 6 are all sample points. So total number of sample points इस पर्टिकुलर randomexperiment में कितने हुए? Exactly there are 6 sample points over here and sample points को हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं एन ऑफ एस करके। ये एन ऑफ एस कुछ नया टॉपिक नहीं है आप लोग के लिए, आप लोगों ने ऐसा कुछ सुना था। एन ऑफ एस मतलब number of sample points. Is that clear? So N of S will be equal to 6। So depending upon अलग-अलग randomexperiment के ऊपर डिपेंड करता है कि आपके Sample points कितने होने वाले। एंड हाँ, आपके पूरे चैप्टर में randomexperiments बहुत सारे, वो सारे randomexperiments मैं आज तो नहीं लेने वाला हूं, बट जो randomexperiment ज्यादातर आपके क्वेश्चंस में है, हम लोग ना आज उसका Sample space समझेंगे एंड उसका Sample points भी समझेंगे। And at the same time इस पर्टिकुलर वीडियो में हम एक्सरसाइज 5.2 को भी पूरी तरह से खत्म करेंगे। तो शुरू करते हैं बच्चों यहाँ पे कुछ Sample space के बारे में, कुछ randomexperiments के। सबसे पहला randomexperiment है बच्चा कि अगर मैंने एक कॉइन को टॉस किया तो मेरा Sample space क्या होगा एंड मेरा Sample points कितने होंगे। तो अगर मैं एक ही कॉइन को टॉस कर रहा हूं भाई, तो जाहिर सी बात है अगर मैं कॉइन को टॉस करता हूं तो या तो चांसेस है कि वो हेड्स आ जाए, नहीं तो चांसेस है कि वो टेल्स आ जाए। These are the only two possibility. ऐसा तो नहीं होना कि बीचों बीच यहाँ पे ऐसा खड़ा रहे, नहीं, वो वाला कंसिडरेशन नहीं हो सकता। यहाँ पे या तो हेड्स आएगा, नहीं तो यहाँ पे टेल्स आएगा। सो क्या मैं लिख सकता हूं the sample space over here will be either heads और टेल्स। हम बार बार हेड्स और टेल्स लिख नहीं सकते, तो आप एक कैपिटल एच लिखने का एंड कैपिटल टी लिखने का, कॉमा कर देने का। सो यहाँ पे एच भी आ सकता है, नहीं तो टी भी आ सकता है। So these are the possible outcomes.
है कि नहीं? एंड यहाँ पे Sample points कितने हो जाएंगे, तो जाहिर सी बात है अगर आप एलिमेंट को गिनते हो तो दो मिलेंगे, तो N of S is equal to 2। Such kind of questions exam में पूछे जाते हैं, तो इस क्वेश्चन को अच्छी तरह से समझना, क्वेश्चन नहीं ये टॉपिक है, समझ लेना अच्छी तरह से। चलो, एक कॉइन को टॉस करना तो बड़ा सिंपल था, या तो हेड्स आएगा नहीं तो टेल्स आएगा। बट क्या होगा बच्चों अगर मैंने यहाँ पे लिख लिया कि दो कॉइन्स को टॉस किया जाए। और बहुत सारे बच्चे बोलते sir heads heads tails tails, नहीं नहीं ऐसा नहीं होता है। अगर मैं दो कॉइन को टॉस कर रहा हूं तो इसका सबसे पहले विजुअलाइजेशन करना स्टार्ट करो कि अगर आप दो कॉइन को टॉस कर रहे हो मतलब आप दो कॉइन को साइमल्टेनियसली टॉस कर रहे हो, इसका मतलब है कि आपके एक हाथ में एक कॉइन है एंड दूसरे हाथ में दूसरा कॉइन है एंड आप टॉस कर रहे हो। तो क्या हो सकता है बच्चों ऐसे पॉसिबिलिटीज में? देखो आपने अगर कॉइन को टॉस कर लिया तो आपके लेफ्ट हैंड साइड में, लेफ्ट हैंड में जो बच्चा यहाँ पे, यहाँ पे जो कॉइन है अगर आप उसको टॉस करते हो, मान के चलो पहले वाले कॉइन में आपको हेड्स मिला तो दूसरे वाले कॉइन में भी हेड्स मिल सकता है। So this is one of the possibility, heads and heads on both the coins, है कि नहीं? सिंपल। अगर हम लोग ऐसा भी कंसिडर करें कि फिर से मैंने एक बार थ्रो करने की कोशिश की तो पॉसिबिलिटी ऐसा भी हो सकता है कि पहले में हेड्स मिलेगा बट दूसरे में टेल्स मिल सकता है। So this is also the possibility right कि पहले, अ, कॉइन में हेड मिले एंड दूसरे कॉइन में टेल्स मिले। एंड ऐसा भी पॉसिबिलिटी हो सकता है कि पहले में टेल मिले दूसरे में हेड्स मिल सकता है। And last but not the least one more possibility is possible कि आप लोग को पता ही होगा बच्चा दूसरा, यहाँ पे जो फोर्थ पॉसिबिलिटी है वो क्या होने वाला है। एब्सोल्युटली बच्चों यहाँ पे जो पॉसिबिलिटी होगा वो हो सकता है दोनों भी टेल्स आ जाए, मतलब पहला भी कॉइन में टेल आ जाएगा एंड दूसरे भी कॉइन में टेल ही आ जाएगा। So these are all the possibility. Starting में हमने सोचा ही नहीं था कि इतने पॉसिबिलिटीज भी हो सकते हैं यहाँ पे, बट नहीं, यहाँ पे चार पॉसिबिलिटीज कैन हैपन एंड ये सारे पॉसिबिलिटीज को आपको नोट डाउन करना है। तो नोट डाउन करते वक्त कैसे होगा, it will become heads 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 tails, ऐसा लिखने के लिए टाइम नहीं है। तो पहला हो सकता है एच एच, दूसरा होगा एच टी, तीसरा होगा टी एच एंड चौथा हो जाएगा T T. So you can write over here the sample space is H H, H T, T H, T T. याद रखने की जरूरत नहीं है, रट्टा मत मारो, मैं कोई यहाँ पे टिप्स एंड ट्रिक्स नहीं देने वाला हूं बिकॉज उससे कुछ फायदा नहीं होता है। तो टिप्स एंड ट्रिक्स फिलहाल के लिए तो यूज मत करो, जितना ज्यादा दिमाग लगा सकते हो लगाओ। हाँ, टू कॉइन्स में आप लोग को टिप्स एंड ट्रिक्स की जरूरत भी ना पड़े। थ्री कॉइन्स में भले ही आप अपना दिमाग लगा सकते हो बट वहां पे थोड़ा बहुत अपना टिप्स एंड ट्रिक्स यूज कर सकते हैं if you really are confident enough, but exam में फटाफट करना होगा तो। बट टू कॉइन्स में जरूरत नहीं है, इसलिए H H, H T, T H and T T, that's it. Very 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 simple. चलो ये कॉइन अगर कॉन्सेप्ट आप लोग को समझ में आ गया रहेगा तो इसका एन ऑफ एस जरा काउंट करो बच्चों, Sample points कितने होंगे, तो एक दो तीन चार। एच एच एक पूरा एक ही एलिमेंट है, तो H H, H T, T H and T T. तो यहाँ पे N of S will become four and it is as simple as that. बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। अब मैंने यहाँ पे चीजों को थोड़ा और डिफिकल्ट करने की कोशिश की, तो यहाँ पे टू कॉइन्स को टॉस करने के जगह पे मैंने थ्री कॉइन्स को टॉस करने का सोचा।
अब यहाँ पे सोच रहे होंगे कि थ्री कॉइन को कैसे टॉस करेंगे, हाथ तो दो ही है, एक यहाँ पे एक कॉइन है, दूसरा एक कॉइन है, तीसरा तीसरा किसी दोस्त को बुला लो भाई। तो यहाँ पे सबसे पहला कॉइन है, दूसरा कॉइन है एंड तीसरा कॉइन है। आप साइमल्टेनियसली तीनों कॉइन्स को टॉस कर रहे हो। अब यहाँ पे चाहो तो मैं आप लोग को कॉइन के हिसाब से दिखा सकता था कि पहले में हेड आएगा, दूसरे में हेड आएगा, तीसरे में भी हेड आएगा, फिर पहले में हेड आएगा, दूसरे में हेड आएगा, तीसरे में टेल आ सकता है, पहले में हेड आएगा, दूसरे में टेल आएगा, तीसरे में हेड आ सकता है। So there are so many possibilities बच्चा, ऐसा हो सकता है, बट हमारे पास इतना टाइम नहीं है सब चीजें करने के लिए। तो हम ना यहाँ पे एक छोटा सा चीज कर सकते हैं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काम आ सकता है। मैं आप लोग को यहाँ पे एक छोटा सा शॉर्टकट बताना चाहता हूँ। शॉर्टकट बड़ा सिंपल है बच्चों। इस शॉर्टकट को समझने के लिए आपको थ्री कॉइन्स और टॉस के पहले टू कॉइन्स और टॉस को समझना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको याद है बच्चों टू कॉइन्स और टॉस में हम लोग ने क्या याद किया था? तो Sample space था H H, H T, T H and T T, बराबर है। तो थ्री कॉइन्स और टॉस में हम लोग क्या करने वाले हैं, वही H H, H T, T H and T T को ही लिखने वाले हैं, बट दो बार लिखेंगे। देखो यहाँ पे अच्छी तरह से देखो, S is equal to H H, H T, T H, T T, एक ऊपर वाले में लिखा एंड फिर नीचे भी लिखा H H, H T, T H and T T. Is that clear? मतलब यहाँ पे मैंने जो हम लोग ने टू कॉइन्स और टॉस, अ, साइमल्टेनियसली किया था वही मैंने यहाँ पे लिखा, बट दो बार लिखा। अब ऐसा क्यों किया होगा समझाता हूं। अब ऊपर का जो मैंने H H, H T, T H and T T लिखा है उसका यहाँ पे हमने दो ही कॉइन लिखा ना, एच और एच हो गया, तो तीसरा वाला जो जगह छोड़ दिया है ना वहां पे क्या आने वाला है, तो ऊपर आप लोग ने जो चार लिखे हैं ना उसके लास्ट में हेड्स लिख लेना, H H H and H, simple है। यहाँ पे ऊपर वाले जो चार है उसमें आप लोग ने एंड वाले कॉइन में हेड्स डाल दिया, हेड्स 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 हेड्स। तो नीचे वाले जो चार है उसमें क्या आएगा, जाहिर सी बात है हर बच्चों के तो अब तक तो समझ में आ ही गया होगा बच्चों उसमें क्या होने वाला है। वेरी गुड गाइस, यहाँ पे जो होने वाला है that will be T T T and T. And इस हिसाब से बच्चों आप लोगों ने सारे तीन कॉइन्स को टॉस करने के बाद साइमल्टेनियसली जितने भी आउटकम्स आने वाले सारे नोट डाउन कर लिए। बिलीव मी, इससे ज्यादा आउटकम आपको मिलेगा भी नहीं। सो दिस इज हाउ एक छोटा सा शॉर्टकट दिया हो बच्चों आप सभी लोगों के लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि आपके पास भले ही लॉजिकली आप लोग को समझा भी होगा बट एग्जाम में अगर टाइम नहीं मिलता हो, अगर कंफ्यूज होते होंगे हो, तो आप लोग ऐसा याद कर सकते हैं कि H H, H T, T H, T T दो बार लिखो, पहले वाले में हेड्स एंड करो एंड तीसरे वाले, अ, जो दूसरा वाला जो पार्ट है उसमें आप टेल से एंड कर सकते हैं। सिंपल है। तो यहाँ पे जरा काउंट करो बच्चों, आप लोग को Sample points मिल जाएंगे 1 2 3 4 5 6 7 8। So N of S will be equal to 8। इसके ऊपर ज्यादातर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं बच्चों, या तो 3 मार्क्स के लिए पूछे जाते हैं, नहीं तो 2 मार्क्स के लिए। तो आप लोग इसके लिए अच्छी तरह से तैयार रहना, बिकॉज बोर्ड्स वाले हमेशा 3 कॉइन्स और टॉस टुगेदर वाले ही क्वेश्चंस ज्यादातर पूछने की कोशिश करते हैं या फिर सोचते हैं। तो आप लोग इसको अच्छी तरह से करके जाओ। आपके टेक्स्ट बुक में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन ज्यादा मिलेंगे।
ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। अभी थोड़ा इजी वाला टॉपिक लेता हूं बच्चा, अ डाई इज रोल्ड। हमने अभी अभी एक डाई को थ्रो किया था, डाई को रोल किया था, तो हमने अभी अभी एक एग्जांपल देखा था बच्चा, तो आपको सभी लोगों को पता है कि जब मैं एक डाई को थ्रो करता हूं तो उसके पॉसिबल आउटकम्स क्या-क्या मिल सकते हैं। वेरी गुड बच्चा, 1 2 3 4 5 6, these are all the possibilities that could come across with. तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं S is equal to 1 2 3 4 5 6, and सबको पता है बच्चों the sample points over here will be 6। ये एग्जाम्पल बड़ा सिंपल था, बट बच्चों यहाँ पे भी एक कहानी में ट्विस्ट है कि आपके टेक्स्ट बुक में जब एक डाई को थ्रो किया है तो ये सिंपल आंसर सब मिला आप लोग को यहाँ पे, बट एक और टॉपिक है जहां पे आपको एक डाई को थ्रो नहीं करना है, बट बल्कि आपको दो दो यहाँ पे डाई दिए रहेंगे एंड दोनों भी डाई को आपको थ्रो करना है। अब ये दोनों भी डाई को अगर आप लोग को थ्रो करना है, the two dice are thrown, तो बच्चे बहुत सारे बोलते हैं सिंपल तो है सर, 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6, खत्म। No, this is absolutely the wrong answer बच्चों। अगर आप लोग ने सोचा होगा ऐसा तो ऐसा सोचना भी मत, बिल्कुल भी मत सोचना। जब आप लोग दो डाइस को थ्रो करते हो बच्चों, मैं यहाँ पे एनिमेटेड फिगर दिखा रहा हूं ताकि आप लोग को समझे कि अगर मैंने दो डाइस लिए एंड थ्रो किए तो पॉसिबिलिटीज कितने आ सकते हैं। जरा सोचो बच्चों, आप लोग को नहीं लगता कि मेरा सबसे पहला जो मैंने डाई लिया जो व्हाइट कलर का है मान के चलो, उसमें 1 आया होगा तो दूसरे में भी 1 आने के चांसेस है। ऐसा हो सकता है कि दोनों डाई को मैंने थ्रो किया तो 1 एंड 1 आ सकता है। बट बच्चों ऐसा भी तो हो सकता है कि अगर मैंने दो डाइस को फेंक दिया तो उसमें पहले वाले डाई में अभी भी 1 ही आ रहा है, बट दूसरे वाले डाई में 2 आ सकता है। This is also the possibility that could come across with, बराबर ना बच्चा, 1 कॉमा 1 हो सकता है, फिर दूसरे में या तो 1 कॉमा 2 भी हो सकता है। सो पॉसिबिलिटी ऐसे बहुत सारे हैं जहां पे आपका सबसे पहला डाई बोल रहा है मैं तो 1 ही आऊंगा भाई, बट बाकी का जो दूसरा वाला डाई है ना उसमें बदल सकता है। लाइक 1 2 होगा तो 1 3 हो सकता है, फिर 1 4 हो सकता है, 1 5 हो सकता है एंड 1 6 हो सकता है। So these are all the possibility जब मैं डाई को थ्रो करूंगा तो हो सकता है। बट यहां पे बच्चा जैसा मैंने पहले वाले डाई में 1 को मैंने कांस्टेंट कैसे रखा था, ऐसे भी तो हो सकता है कि पहले वाले डाई में 2 आ सकता था पर दूसरे वाले डाई में 1 आ सकता था। फिर ऐसे ही चा-, चालू रहेगा कि पहले वाले डाई में 2 तो दूसरे वाले डाई में 2, like it could be 2 and 3, it could be 2 and 4, 2 and 5, 2 and 6, and this goes on continuing. समझ में आ गया? तो बच्चों इस हिसाब से आप लोग समझ सकते हैं कि आगे का जो क्रोनोलॉजी होगा, अभी तो मुझे आप लोग को बताने की जरूरत नहीं है कि क्रोनोलॉजी कितना सिंपल होने वाला है, कि आपको अभी पहले वाले डाई को चेंज करना है एंड फिर से सारे डाइस यहाँ पे जो रेड वाला है वो वाले रेड डाइस को आप लोग को एक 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 नंबर अलॉट करना है। Like it could be 3 1, 3 2, three three, three four and three five and three six. And ये ऐसा आगे बढ़ाते रहो बच्चों, तो आप लोग को पता है नेक्स्ट क्या क्या होने वाला है। मैंने यहाँ पे सारे नोट डाउन करके रखे, आप लोग अच्छी तरह से इसको वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं कि मैंने सारे नंबर्स यहाँ पे डाल दिए हैं। सो five one, five two, five three, five four, five five, five six होगा। फिर last but not the least six one, six two, six three, six four and बाद में सिक्स फाइव एंड सिक्स सिक्स भी हो जाएगा। एंड दिस इज हाउ बच्चों ये फाइनल रहेगा, बिकॉज डाई में six is the last number. शुरुआत हमने वन से किया, खत्म हम लोग ने सिक्स में कर दिया एंड यहाँ पे आपको सारे पॉसिबिलिटीज मिलेंगे। अब एग्जाम में क्या आप लोग को ये डाई को ड्रॉ करके आने का है क्या? बिल्कुल भी नहीं। You are not suppose to draw a die over here. ये सिर्फ आप लोग को समझाने के लिए किया था। एग्जाम में आप इसको कैसा लिखोगे इसका पूरा इंटरप्रिटेशन मैंने यहाँ पे दिखाया बच्चों, आपको ऐसा ही लिखना है। S is equal to curly bracket open, जो वन कॉमा वन था पहले वाले डाई में वन एंड दूसरे वाले वन, जो मैंने उसको एक और ब्रैकेट दिया है राउंड ब्रैकेट, एंड मैंने उसको एक एलिमेंट मानने के लिए वन कॉमा वन कर दिया, फिर comma one comma two in one bracket one comma three. इस हिसाब से बच्चों आप लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, you can make the elements over here. Is that clear so far guys? अब सभी लोगों को पता चल ही चुका रहेगा कि ये जो आप लोग को आंसर मिला है इसमें एन ऑफ एस कितना हो जाएगा बच्चों, it will become thirty six and it is as simple as that. तो कॉन्सेप्ट बड़ा सिंपल है, एग्जाम में इससे रिलेटेड भी क्वेश्चंस ज्यादातर पूछे जाते हैं, बट अगर आप लोग को एक क्वेश्चन को समझना है तो आपको ये बिल्कुल ऐसा ही लिखना पड़ेगा, बड़ा वाला। अब बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर क्या सर इतना बोर होता है ये सब चीजें लिखने के लिए, आई अंडरस्टैंड, बट एग्जाम में अगर एक क्वेश्चन आएगा तो it will be a really एक एडवांटेज रहेगा आप लोग के लिए, तो थोड़ा प्रैक्टिस अच्छी तरह से करके जाओ। टेक्स्ट बुक में तो बहुत सारे क्वेश्चन देके रखे इससे रिलेटेड, तो अच्छा सॉल्व भी हो जाएगा आप लोग का। चलो इतना हो गया। I think this is more than enough for you to understand right now. Sample space और Sample points को अभी फिलहाल इतने randomexperiment में समझना मोर देन इनफ है। और भी sample points and sample spaces है बच्चों, बट हम वो बाद में सीखेंगे बिकॉज एक्सरसाइज 5.2 के लिए वो इतना रेलिवेंट नहीं है, तो हम उसके बारे में बाद में देखेंगे। अब फिलहाल के लिए बच्चों यहाँ पे प्रैक्टिस सेट 5.2 का क्वेश्चन करते हैं, जो कि सब इजी इजी क्वेश्चन है बच्चों, एंड हम लोग उसको समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, for each of the following experiments write the sample space S and the number of sample points N of S. तो सबसे पहला randomexperiment आप लोग को देकर रखा है एंड उसके बाद में दूसरा भी randomexperiment दिया है। आपको ये दोनों का भी Sample space निकालना है एंड Sample points निकालना है। तो सबसे पहले आएगा बच्चा यहाँ पे क्या, one coin and one die is thrown simultaneously. बच्चों ये वाला थोड़ा सा कंफ्यूज मत होना, आप लोग को एक कॉइन दिया है और एक डाई दिया है एंड ये दोनों को भी एक साथ थ्रो करना है, एंड ये दोनों को एक साथ थ्रो करने के बाद जो रिजल्ट मिलेगा वो एक रिजल्ट रहेगा।
फिर आप लोग फिर से ट्राई करोगे एंड दूसरा जो आंसर मिलेगा वो और एक रिजल्ट रहेगा, ऐसा है। तो आप लोग को रिजल्ट क्या मिल सकता है, जरा सोचो ना बच्चों कि मैंने कॉइन को टॉस किया एंड मैंने डाई को भी थ्रो कर दिया एक ही रिजल्ट लाने के लिए। तो जब मैंने कॉइन को टॉस किया, आपको नहीं लगता हेड्स आ सकता है? पॉसिबिलिटी तो है कि हेड्स आ जाए। एट द सेम टाइम क्या मैं बोल सकता हूं जो मैंने डाई थ्रो किया उसमें वन आ सकता है? सो कहना है one of the possibilities is H one. अब कुछ बच्चे बोलेंगे सर ब्रैकेट क्यों नहीं डाला यहाँ पे, डालना है तो डालो। एक अल्फाबेट था एंड दूसरा नंबर था, इसलिए मैंने यहाँ पे ब्रैकेट डालना जरूरी नहीं समझा। वो डाई वाले में दोनों भी नंबर थे तो इसलिए मैंने ब्रैकेट्स डाल दिए अलग-अलग दिखाने के लिए। सारे नंबर थे ना वहां पे तो कंफ्यूजन हो सकता था, यहाँ पे कंफ्यूजन है ही नहीं, so there is no need of brackets. हम यहाँ पे एच वन लिख सकते हैं। तो कॉइन में हेड आ सकता था, डाई में वन आ सकता था। अब ऐसा भी हो सकता है ना कि बच्चों कॉइन में अभी भी हेड आ रहा हो बट डाई चेंज कर रहा है अपना नंबर, मतलब एच टू हो सकता है, फिर एच थ्री हो सकता है, फिर एच फोर हो सकता है, एच फाइव हो सकता है एंड एच सिक्स हो सकता है। मतलब कॉइन में हेड्स ही आ रहा है बट डाई में नंबर्स बदल रहे हैं। So these are the possibilities that we could come across with. And ऐसा भी हो सकता है अभी मैंने फिर से कॉइन को टॉस कर दिया, अभी डाई को थ्रो किया तो इस बार कॉइन में हेड्स आने के बजाय टेल भी आ सकता है बट डाई में नंबर वन आएगा। Tail one, T one, T two, T three, T four, T five and T six. इसके अलावा और कोई पॉसिबिलिटी हो सकते हैं क्या? सोचो जरा, मुझे नहीं लगता कोई हो भी सकता है बिकॉज कॉइन में तो हेड्स एंड टेल्स ही तो होते हैं एंड नंबर्स में भी one two three four five six. So we have taken all the combinations over here and it was as simple as that. अब बच्चे बोलेंगे सर एच वन के जगह पे अगर मैंने वन एच लिखा होता तो फर्क पड़ता क्या? नहीं फर्क पड़ता, बिकॉज कॉइन और डाई को थ्रो कर रहे हो तो आप पहले डाई को देखकर बाद में कॉइन को देखते तो भी क्या फर्क पड़ता, एलिमेंट तो एच वन हो या वन एच हो, कुछ फर्क नहीं पड़ता। तो अरेंजमेंट वहां पे फर्क नहीं पड़ेगा। हमने एच वन लिख लिया बिकॉज उन्होंने पहले कॉइन लिखा था फिर डाई लिखा था, इसलिए मैं भी उनके क्रोनोलॉजी में ही गया। अब सेकंड वाला क्वेश्चन है बच्चों यहाँ पे, तो उसके पहले हाँ एस लिखा है तो एन ऑफ एस भी आ जाएगा एंड जरा काउंट करो N of S will be equal to twelve, मतलब Sample points ट्वेल्व मिल जाएंगे। अब यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन है बच्चों, two digits formed are, uh, two digit numbers are formed using digits two, three and five without repeating the digits. ये मजेदार बच्चों, यहाँ पे आप लोग को तीन डिजिट देके रखा है, एक है टू, एक है थ्री एंड एक है फाइव। एंड आप लोग को इससे टू डिजिट नंबर बनाने के, अभी टू डिजिट नंबर बनाना है मतलब दोनों डिजिट को ले लो एंड जोड़ दो, खत्म। बट इस हिसाब से जोड़ना है बच्चों कि आपको डिजिट जो लिया है उसको रिपीट नहीं करना है। डिजिट जो लिया है उसको रिपीट नहीं करना है मतलब बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। रिपीट नहीं करना है मतलब क्या? मतलब सिंपल है बच्चों कि एक बार आपने जो नंबर ले लिया टू, आप फिर से नहीं ले सकते। मतलब कौन से कौन से टाइप ऑफ नंबर्स नहीं लिया जा सकता बच्चा, द नंबर्स लाइक twenty two, thirty three and fifty five ये नहीं ले सकता, क्योंकि ट्वेंटी टू मतलब देखो ट्वेंटी टू आप लोग देख रहे हो तो टू डिजिट नंबर में मैंने टू को लिया एंड फिर से टू को ही लिया, तब जाकर ही तो वो ट्वेंटी टू बन गया। मतलब मैंने जो डिजिट को लिया था उसी डिजिट को फिर से रिपीट किया।
एंड तब जाकर 22 बनाना। तो जो नंबर आपने लिया है एक बार, वही नंबर फिर से लेकर आप टू डिजिट नंबर नहीं बना सकते, आपको दूसरा नंबर लेना पड़ेगा, तब जाकर आपको एक टू डिजिट नंबर बनाना पड़ेगा। इसी को बोलते हैं विदाउट रिपीटिंग द डिजिट। समझा? सिंपल है। तो उस हिसाब से बच्चा सबसे पहला नंबर आप लोग का क्या होगा, 22 तो नहीं आ सकता, तो 2 और 3 को लेकर मैं 23 बना सकता हूं। That's the first number I could do. उसके बाद में मैं 2 को और किसके साथ कॉम्बिनेशन कर सकता हूं, 5 के साथ, तो 25 भी तो बना सकता हूं। मैं यहां पे कौन सा नंबर, अ, डिजिट को रिपीट कर रहा हूं क्या? नहीं। ऐसा मत बोलो कि पहले में भी 2 लिया था 23, अभी भी 2 5 2 2 2 और 2 रिपीट हो गया, वैसा नहीं। एलिमेंट में एक ही एलिमेंट में रिपीटेशन नहीं होना चाहिए। 23 में एक 2 है, दूसरा 3 है, अलग अलग है। एलिमेंट में 25 में एक 2 है, दूसरा 5 है, अलग अलग है दोनों, रिपीट नहीं हो रहे। सिंपल है। अब वैसे ही और कॉम्बिनेशन क्या हो सकता है, 3 और 2 का कॉम्बिनेशन 32 बन सकता है। उसके बाद में 33 बनेगा क्या? बिल्कुल नहीं। 33 मतलब रिपीटेशन ऑफ डिजिट हो गया भाई, नहीं हो सकता। फिर 35 करना पड़ेगा। देन नेक्स्ट इज बच्चा 5 को कॉम्बिनेशन करो तो 52 बनेगा एंड देन 53 बनेगा, 55 नहीं बन सकता because again that will be the repetition of the digit. And यहां पे जरा काउंट करो बच्चों तो आप लोग को मिलेगा N of S is equal to 6 करके, and this is how you have solve the first question and it was as simple as that. है ना बच्चों, Probability बड़ा सिंपल सा चैप्टर। चलो नेक्स्ट गो फॉर यहाँ पे प्रैक्टिस सेट 5.2 का क्वेश्चन नंबर 2 में जाते हैं। The arrow is rotated and it stops randomly on the disc, find out on which colour it may stop. बच्चों यहाँ पे आप लोग को एक अच्छा खासा एक, अ, एरो, एक बोर्ड दिख रहा होगा एंड उसमें एरो दिख रहा होगा एंड बहुत सारे कलर्स दिख रहे होंगे बच्चों यहाँ पे। एंड उन्होंने बोला है कि एक एरो को हमने रोटेट किया है एंड वो कहीं पे भी स्टॉप हो सकता है रैंडमली, वो रैंडमली कहीं पे भी स्टॉप हो सकता है। तो don't you think this is a randomexperiment बच्चा, जहां पे आप लोग को सारे रिजल्ट्स पहले से ही पता है बट वो एरो कहां पे स्टॉप होगा इसकी कोई गारंटी नहीं है, बराबर है। तो randomexperiment हो गया। तो find out on which colour it may stop. अब हमें कैसे पता चलेगा भाई कौन से कलर में स्टॉप हो सकता है भाई, ये कहीं पे भी हो सकता है, इसीलिए हमें सारे पॉसिबिलिटीज को ही तो लिखना है। तो पॉसिबिलिटी क्या हो सकता है बच्चे, देखो एरो को देखो, आप लोग देख सकते हो कि अगर मैंने ये बोर्ड को घुमाया तो वो एरो येलो में रुक सकता है जो कि ऑलरेडी रुका है, this is one of the possibilities. ऐसा भी तो हो सकता है ना बच्चों कि ये एरो ब्लू में रुक जाए, ऐसा भी हो सकता है कि ये ग्रीन में आके रुके, ऐसा भी हो सकता है कि पर्पल में आके रुके, रेड में आके रुके, या फिर ये ऑरेंज में भी आके रुक सकता है। सो वी डोंट नो कि विच यहाँ पे कौन से कलर में ये जाके रुक सकता है, इसलिए हमें यहाँ पे सारे के सारे आउटकम्स लिखने पड़ेंगे। एंड दैट इज वाई यहाँ पे लिख लिया बच्चा, S could be yellow, blue, green, purple, red as well as orange. So these are all the possible outcomes and ये रहा मेरा sample space. Sample space के साथ मैं Sample points भी लिख लूंगा तो n of S is equal to 6. इतना डिफिकल्ट लगने वाला क्वेश्चन का आंसर सिर्फ 2 लाइन है, खत्म। आएगा तो एक मार्क के लिए आएगा, बड़ा सिंपल है। डायग्राम बनाने का है क्या? बिल्कुल नहीं। This is just for your understanding है बच्चों, तो यहाँ पे प्लीज फिगर वगैरह बनाने की कोई जरूरत नहीं है। This is how your final answer will be.
As simple as that. चलो थर्ड क्वेश्चन करते हैं प्रैक्टिस सेट 5.2 का। यहाँ पे है in the month of March 2019 find the days on which the date is a multiple of 5 and ये रहा आपका कैलेंडर। सबसे पहला सवाल आपके मन में उठेगा, सर ये कैलेंडर जो दिया है आपको एग्जाम में दिया जाएगा क्या? यस, ये बिना दिए तो आप लोग ऑब्वियसली 2019 का मार्च का थोड़ी ना आप लोग रट्टा मारोगे, तो ये वाला कैलेंडर आप लोग को प्रोवाइड किया जाएगा, मतलब वहां पे फिगर में, इफ इन केस अगर ये क्वेश्चन आता है तो। अब तक ऐसे क्वेश्चंस कभी आए नहीं है, बट अगर आता है तो आप लोग को प्रोवाइड किया जाएगा। तो मार्च 2019 में क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो क्या लिखा है, in the month of March 2019 find the days on which the date is a multiple of 5। बच्चों आपको ऐसे डे निकालने हैं जिसका डेट जो है वो मल्टीपल ऑफ 5 हो। मल्टीपल ऑफ 5 मतलब 5 के टेबल में आने वाले सारे नंबर्स। तो अगर आप यहाँ पे 5 में आने, 5 के टेबल में आने वाले सारे नंबर्स को नोट डाउन करते हो तो आपको वो नहीं लिखना है, जो 5 के टेबल में आने वाले जो डेट्स है उसके डेज को लिखना है। ऊपर देखो फाइंड द डेज, समझ में आ रहा है? तो 5 के टेबल में आने वाले सारे नंबर्स देखो ना बच्चा, सबसे पहले 5 के टेबल में आने वाला नंबर 5 ही होता है। तो अगर आप लोग देखोगे जो 5 है वो 5 कौन से डे में आ रहा है, चेक करो कौन से डे में आ रहा है बच्चा, ट्यूसडे आ रहा है। तो आपका Sample space में आएगा कि Tuesday is one of the possibility. उसके बाद में 5 के बाद आता है 10। 10 को कहां पे आ रहा है बच्चों, 10 कौन से डे में आ रहा है, संडे। तो Sunday is also one of the possibilities. फिर 15 आ सकता है, 15 कहां पे है बच्चा, फ्राइडे। तो यहाँ पे Friday is one of the possibilities. फिर आएगा बच्चा 20 जो कि वेंसडे है, तो that is also one of the possibilities. फिर 25 है तो उसका मंडे आएगा, and last but not the least 30 है जो सैटरडे में देगा। And these are the only days जहां पे आपका मल्टीपल्स ऑफ 5 मिल रहा है। तो आप लोग ने सारे डेज को तो लिख लिए, ऑलमोस्ट सारे डे मिले यहाँ पे, कौन सा तो एक डे मिसिंग है, I guess Thursday is not the only, हाँ थर्सडे यहाँ पे मिस किया है, बाकी सारे डेज तो आ चुके हैं। तो यहाँ पे आप लोग लिख सकते हैं N of S is equal to 6, and ये क्वेश्चन भी यहाँ पे खत्म हो जाता है। As simple as that. Okay, let's take the last question for today, guys. And the last question over here is obviously one of the easiest questions, the activity based question. And activity based question छोड़ना मत है बच्चों, एग्जाम में एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन उल्टा ज्यादा अच्छी तरह से आता है, बहुत अच्छे अच्छे आते हैं, बहुत इजी इजी आते हैं, तो छोड़ना मत। सारे टेक्स्ट बुक वाले जितने भी एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन है सारे कर दो। ओके, यहाँ पे है form a road safety committee of 2 from 2 boys. दो जो दो यहाँ पे बॉयज दिए हैं उनको बी वन और बी टू करके रिप्रेजेंटेशन किया है, एंड जो 2 गर्ल्स है उनको जी वन एंड जी टू। इसमें से आपको एक रोड सेफ्टी का कमिटी बनाने का है, ये 4 लोगों से, मतलब 2 बॉयज एंड 2 गर्ल्स का, बट जो कमिटी बनेगा वो सिर्फ दो दो का ग्रुप का बनेगा।
यहाँ पे लिखा है ना, form a road safety committee of 2। इसका मतलब है 4 लोग तो है, बट आपको कॉम्बिनेशन अलग-अलग ट्राई करने हैं यहाँ पे, अ, बॉयज एंड गर्ल्स का ग्रुप का। सिंपल है। तो यहाँ पे देखो बच्चों, सबसे पहले अगर उन्होंने बोला है कि हमें कमिटी ऑफ 2 बॉयज चाहिए, मतलब हमें सिर्फ बॉयज का ही ग्रुप चाहिए, तो आप बड़ा सिंपल है भाई, आप यहाँ पे बी वन बी टू लिख सकते हैं, काम खत्म। अब आप सोचोगे sir B one B two होगा, बी टू बी वन क्यों नहीं होगा? बच्चा बी वन बी टू लिखो चलेगा या बी टू बी वन लिखो चलेगा, बट ये दोनों नहीं लिख सकते। क्यों? क्योंकि कमिटी है भाई। अभी अगर मैंने बोला कि राकेश एंड सुरेश का यहाँ पे एक कमिटी बन रहा है, तो अगर कल जाकर मैंने बोला एक कमिटी राकेश एंड सुरेश का एंड दूसरा कमिटी सुरेश एंड राकेश का है, कोई सेंस बनता है, कोई लॉजिक बनता है? कमिटी है तो यहाँ पे अरेंजमेंट का फर्क ही नहीं पड़ता है। दो लोग का कमिटी बन रहा है, चाहे राकेश सुरेश का बने या सुरेश राकेश का बने, कमिटी तो कमिटी ही रहेगा, वो ग्रुप तो ग्रुप ही रहेगा, राइट। तो यहाँ पे बी वन बी टू और B two B one is actually one and the same, so you don't have to write it again and again, बार बार लिखने की जरूरत नहीं। यहाँ पे कमिटी ऑफ 2 बॉयज जो होगा तो बी वन बी टू होगा। वैसे कमिटी ऑफ 2 गर्ल्स निकाल लो बच्चों, वो भी तो सिंपल है भाई। कमिटी ऑफ 2 गर्ल्स मतलब जी वन जी टू हो जाएगा, वेरी सिंपल। बाद में सी यहाँ पे जो ऑप्शन है उन्होंने बोला है कि इस बार कमिटी ऐसे बनाने का हमें एक बॉय चाहिए एंड एक गर्ल चाहिए। अब इसमें कॉम्बिनेशंस बहुत सारे हो सकते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि मैंने बॉय 1 को उठाया एंड गर्ल 1 को उठाया, तो बी वन जी वन हो सकता है। But at the same time ऐसे भी तो हो सकता है कि मैंने बॉय 1 को ही उठाया बट इस बार जी टू मैंने ले लिया, मतलब बी वन जी टू हो सकता है। So this could also be the community, uh, committee यहाँ पे हो सकता है बच्चों। तो this is also one of the, हम लोग बोल सकते हैं कि एक ग्रुप बन सकता है। इस बार बच्चा बी वन ही लेकर मैंने जी वन और जी टू ऐसे कॉम्बिनेशंस किए, तो क्या मैं बॉय 2 के साथ भी ऐसा कॉम्बिनेशन ट्राई कर सकता हूं? डेफिनेटली। बी टू जी वन भी वन ऑफ द पॉसिबिलिटीज है जहां पे बॉय 2 लिया and girl 1, and at the same time B two G two भी कर सकता हूं जहां पे बॉय 2 है एंड गर्ल 2 का है। So these are the only possible combination, इससे ज्यादा कॉम्बिनेशन नहीं हो सकते। एंड फाइनली उन्होंने लिखा है कि Sample space लिखो। हमें पता है बच्चों Sample space का मतलब होता है कि सारे यहाँ पे जो एलिमेंट्स है उसका कॉम्बिनेशन, सारे आउटकम्स है बच्चों उनका कॉम्बिनेशन। तो सारे जितने भी आप लोग को यहाँ पे एबीसी में मिले उनका सारे कॉम्बिनेशन बना दो, आप लोग को Sample space मिल जाएगा। तो it will become B one B two, G one G two, B one G one, B one G two, B two G one and B two G two. I know it sounds weird but यही आपका फाइनल आंसर होगा बच्चों। एंड अगर ये एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो ये क्वेश्चन बच्चों देखो यहाँ पे बॉक्सेस अगर देखोगे तो काफी सारे, इतने बॉक्सेस तो पूछेंगे भी नहीं भरने के लिए। अगर 2 मार्क का एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन आता है तो 4 बॉक्सेस होंगे, अगर 3 मार्क का आता है तो 6 बॉक्सेस होंगे, दैट्स इट। तो अगर उन लोग को थोड़ा फिल्टर आउट करना है तो वो कर लेंगे, इतने ज्यादा बॉक्सेस तो आप लोग को देने से रहे। तो I think this is more than enough for you to understand right now about the Sample space and the Sample points. अगर आप लोग को यहाँ पे Sample space और Sample points के बारे में समझ में आ गया रहेगा तो बच्चों don't forget to like this video and share with all your friends and don't forget to subscribe as well. मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट सेशन में। वो नेक्स्ट सेशन बड़ा ही इंटरेस्टिंग एंड इंपॉर्टेंट होने वाला है, something called as the event.
जहां से Probability सच में स्टार्ट होने वाला है बच्चों। ये तो फिलहाल के लिए तो टाइम पास ही था, बट ये समझना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था। होपफुली आप सभी लोगों को ये समझा है। अगर समझा है तो बेस्ट है बच्चों। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक take care of yourself, love you all, thank you so much and Happy Learning.